बेसन के ढोकले तो आपने बहुत खाए होंगे, लेकिन आज हम बनाने जा रहे हैं सर्दी की खास रेसिपी मक्के के ढोकले। ये वैसे तो राजस्थान की फ़ेमस रेसिपी है तो बहुत आसान है इसे बनाना और बहुत बहुत टेस्टी बनती है। तो आइए हम झटपट से बनाते हैं अपनी ये खास रेसिपी मक्के के ढोकले। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। मक्के के ढोकले बनाने के लिए हमने यहाँ लिया है दो कप Makka ka atta, ये ढाई सौ ग्राम आटा है। इसमें हम डालेंगे हाफ टेबल स्पून अजवाइन। अजवाइन इसके लिए बहुत ज़रूरी है, डाइजेशन के लिए भी, और इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इसे हम थोड़ा सा क्रश कर लेंगे, तब इसे हम इसमें डालेंगे। और इसमें डालेंगे हम ये दो पिंच के करीब हींग है, ये भी बहुत ज़रूरी है इसमें। और डालेंगे हम दो कटी हरी मिर्च। इसमें डालेंगे हाफ टेबल स्पून ये जीरा है, दरदरा लिया है ये हमने। हाफ टेबल स्पून गरम मसाला पिसा हुआ, और हाफ टेबल स्पून डालेंगे इसमें हम धनिया पाउडर, ये भी थोड़ा दरदरा लिया है। और इसमें डालेंगे हम हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून से भी कम है ये लाल मिर्च पाउडर। आप तीखा खाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, हमने दो मिर्च हरी भी डाली है साथ में इसके, तो इस हिसाब से डालें। इसमें हमने डाला है ये एक प्याज और दो लहसुन की कलियां पीस कर ली हैं, और साथ ही हमने पीस लिया है इसमें आधा इंच का अदरक का टुकड़ा। और अगर आप खाते हैं तो डालिए, वरना आप इसे प्याज लहसुन को स्किप कर सकते हैं, इसे इसके बिना भी बहुत अच्छे बनते हैं। और यहाँ डाला है हमने आधा बाउल ये हरी धनिया पत्तियाँ काट के लिए। इसमें नमक डालना है हमें टेस्ट के अकॉर्डिंग। यहाँ लिया है हमने वन फोर्थ कप दही लिया है हमने फेंट कर, और इसमें एक चम्मच हमने ऑयल डाला है। इसको थोड़ा सॉफ्ट बनेगा इससे ये, और दही भी इसके लिए बहुत ज़रूरी है। और यहाँ हमने लिया है one fourth table spoon baking soda है। इसे हम दही में डाल करके इसको अब मिक्स करेंगे सबको हम अच्छी तरह से। हम हाथों से इसको मिक्स करेंगे। इससे पहले हम हाथ साफ कर लेंगे खूब अच्छी तरह से, तब इनको मिलाएंगे।
सबको अच्छे से गूंदना है हमें आटे की तरह। इसका सॉफ्ट डो बनाना है। पहले से सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब चाहें तो आप इसमें और भी चीज़ मिला सकते हैं। और जैसे मटर है, आप मटर भी डाल सकते हैं दर दरा कूट करके इसे। अब इसमें हम डालेंगे, ये गुनगुना पानी लिया है हमने एक बाउल। अब इसमें जितनी हमें ज़रूरत होगी उतना पानी ऐड करेंगे। बस ध्यान रखना है कि ये डो पतला नहीं हो। हमें आटे की तरह ही डो लगाना है, ना ज़्यादा सख्त करना है इसको और ना ज़्यादा सॉफ्ट। तो इसको हम अच्छे से गूंदते रहेंगे। अब इसमें आप वेजिटेबल डालना चाहें तो वेजिटेबल, ग्रीन वेजिटेबल जो आपके पास हो वो डाल सकते हैं, जैसे गाजर भी डाल सकते हैं, मेथी, हरी मेथी जो होती है वो भी काट के डाल सकते हैं इसमें। तो मैं आपको बहुत ही सिंपल रेसिपी बता रही हूँ। बनाने का तरीका सेम यही है। आप इसमें चने की दाल भी ऐड कर सकते हैं, टमाटर भी ऐड कर सकते हैं। बस आटे को हम इसी तरह से गूंदते हुए थोड़ा स्मूथ करेंगे। बस थोड़ा सा पानी और इसमें हम मिलाएँगे। अब आटा हमारा गूंद चुका है, तो अब इसको हम देखिए इतना ही सॉफ्ट आटा लगाना है हमें। ये इस तरह से आटा होना चाहिए, बिल्कुल सॉफ्ट। तो अब इसको हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे, इसे ढक करके रख देते हैं। अब अब हमने पानी गर्म होने रख दिया है स्टीम के लिए। अब इस हम ये जाली हमने ली है, ये हमने भगोने पे सेट करके देख ली थी। तो इस जाली को हम लेंगे, आप कोई सी भी जाली ले सकते हैं। इसको हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे पहले। अब हम अपने देख लेते हैं, पाँच मिनट हो गए हैं तो अब इसका मक्के के ढोकले बना लेते हैं। अब हम हाथों को हाँ ग्रीस कर लेंगे ऑयल लगा करके, और रोटी के बराबर हमने लोई ली है, जितनी लोई लेते हैं हम आटे की, तो इतना हम ले लिया है। इसको स्मूथ करेंगे थोड़ा सा हाथ से, क्योंकि Makka ka atta थोड़ा सा मोटा होता है, तो इसे हमें हाथ से प्रेस करते हुए, इसे चिकना करते हुए इसे गोल कर लेंगे और इसमें होल कर देंगे एक बीच में। इसे देखने में तो अच्छा लगता ही है, साथ ही ये अच्छे से नीचे अंदर तक पूरा पक जाता है। इसको प्रेस कर देंगे हाथ से अच्छी तरह। अब इस ढोकले को हम अपने जो जाली है हमने ग्रीस करके रखी है इस पर रखते जाएंगे, थोड़ा डिस्टेंस पे रखेंगे। तो इसको हम ऐसे भी सिंपल भी बना सकते हैं और इस तरह से भी बना सकते हैं, जैसा मन करे वैसा आप बना सकते हैं।
तो मैंने इस तरह से बनाए हैं और इसको हमने सब रख दिया है। इस तरह से बना लिया थोड़ी थोड़ी दूर पर हमने रखे हैं इन्हें। अब हम पानी देख लेते हैं। ये हमने पानी गर्म करने रख दिया था, हमारा पानी गर्म हो चुका है, भाप आ रही है। ये हमने दो गिलास पानी लिया है और हमने छन्नी को, हमने छन्नी को पहले देख लिया था इस पर फिट करके। ये हमारी छन्नी इस पर फिट आ रही है। तो कोई भी ऐसे भगोना या छन्नी लें, जाली जो आपके भगोने में फिट आ जाए। अब हम इसे इसमें स्टीम करने के लिए रख देंगे। हम इसको स्टीम करेंगे इसमें। अब इसे ढक के हम पकाएँगे। कम से कम हम इसे पंद्रह मिनट के लिए इसे पकाएँगे। तो इसे अब ढक देते हैं, फिर इसको पकने देंगे। पंद्रह मिनट हो गए हैं तो हम इन्हें चेक कर लेते हैं कि ये हमारे पक गए हैं कि नहीं। तो एक चाकू से हम देखेंगे इसको। हमारा चाकू साफ निकला है तो इसका मतलब हमारे ये ढोकले बिल्कुल तैयार हैं। तो अब इनसे ठंडा करने के लिए रख तो ये हमने निकाल लिए हैं प्लेट में सर्व करने के लिए गर्मा गर्म ढोकले। और इन्हें और टेस्टी बनाने के लिए हम इस पे अप्लाई करेंगे देसी घी। तो यह हमने ले लिया है दो टेबल स्पून देसी घी। अब जितना हमारा इसमें लगेगा हम उसे उतना लगाएँगे। तो एक चम्मच की सहायता से हम इस पर अप्लाई कर देंगे इस घी को। आप चाहें तो यहाँ तिल का तेल भी ले सकते हैं। तो लीजिए, तैयार है गर्मा गर्म हमारे ढोकले सर्व करने के लिए। अब आप इसे चाहें दाल के साथ लीजिए या ग्रीन चटनी के साथ, या आप दही के साथ भी इसे ले सकते हैं। बहुत बहुत टेस्टी लगते हैं। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये ढोकले मक्के के कैसे लगे। तो एक पीस मैं आपको काट के दिखाती हूँ कि कितने सॉफ्ट बने हैं ये। देखिए, बहुत ही सॉफ्ट बने हैं। देखिए, और देखिए कितना बढ़िया टेक्सचर आया है इसका। Thank you.